पत्यपुर में नगरे निकाय चुनाव होने जा रहे हैं जिसको लेकर कुष्ण बेहारी नगर के वाड 29 के रहवासियों ने आरूप लगा है रहवासियों का कहना है कि 10 साल से विजुली का खंबा तक नहीं लगा बच्चों को पढ़ाई के लिए भी काफी दूर जाना पड़ता है रहवासियों ने कहा कि इस बार ऐसा अध्यक्षो जो वाड में सबसे पहले बिजुली की समस्या को दूर करे और बच्चों के लिए स्कूल के वैवस्था करे इस मामले पर कई बार नगर पाले का ध्यक्षो से संपर्क करने का प्रियास किया गया लेकिन कोई भी जवाब देने के लिए सामने नहीं आया लोग पानी भर जाता है लोग नमाजी नमाज पढ़ना नहीं जाए पाते बार इसमें यह दिक्कते हैं ना यहां तो सिच्चा गलिया स्कूल है ना पार्क है कोई तरह का कोई व्यूस्ता नहीं है अपकी हम लोग उसी को करेंगे जो हम लोगों के धियान देंगे वादे तो बहुत कर जाते हैं पूरा कोई नहीं करता जरूत पे जबान क्या देते हैं वाट के आउट दिया है क्या आपने अरे यार किसी को ओट लिश्च में नाम है और यहां बल्ली गड़ी हुए हैं उसी से हम लोग लाईट फीचे हैं और बहुत दिक्कज जाती है कोई गाली आगई वल्लीऋ धे फिर या आंधि तौफान कुछ भी आया ले जाती है नाली है नाली सारी जाम रहती है कोई कर्मचारी जाड़ो आड़ो लगाने नहीं आते हैं और सफाई होना चाहिए और लाइट की विवस्था कम रहती है यह से पोल टूड गया या तार टूड गया इस पर आदी का समस्या है कालूनी भरी है अदिसा लोगाएं जब कोई सुन आप यहां बहुति कि सुनाई नहीं होते कितने दूने सी आप परिशाँ है अदिसार्लिग है कालूनी हो रहे हैं लाइट है आपके खंबा किसे लगे खंबा कैसे लगे हुआ नहीं है यह दिक्कत होती है बढ़िपकोती आप है झाल